Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे Class 8th Hindi NCERT Durva का नवा पाठ, एक खिलाड़ी की कुछ यादें। इस पाठ के जो लेखक हैं वो श्री केशवदत्त जी हैं, जो कि हमारे भारत के बेहतरीन हॉकी खिलाड़ियों में से एक हैं। श्री केशवदत्त जी जो थे वो 1948 और उन्नीस सौ बावन के जो स्वर्ण विजेता ओलंपिक टीम थी उसका हिस्सा रहे हैं और इस समय वो कलकत्ता में हैं। तो उनकी कुछ यादें हैं जो इस पाठ में हैं, तो चलिए पढ़ते हैं। साठ साल की बात करने से पहले मैं कुछ साल और पीछे जाना चाहता हूँ, लाहौर को याद करना चाहता हूँ, जब मैं बैडमिंटन चैम्पियन था। स्कूल ग्राउंड में एक दिन ध्यानचंद को हॉकी खेलते देखा, उसके बाद मैं हॉकी का ही हो गया। यह बताता है कि बड़े खिलाड़ियों को देखना आप पर कितना असर डालता है। यहाँ लेखक जी कहते हैं कि पहले वो बैडमिंटन चैम्पियन थे, लेकिन जब उन्होंने अपने स्कूल के ग्राउंड में ध्यानचंद को हॉकी खेलते देखा तो उनसे प्रेरित होकर वो हॉकी को उन्होंने ज्वाइन किया। 1948 ओलंपिक से पहले हालात बहुत ख़राब थे, यानी जो हमारा देश आज़ाद हुआ था उससे पहले जो हालात थे वो बहुत ख़राब थे। उन्हें भी लाहौर से भागना पड़ा था और मुंबई में एक कैंप लगा था। सब कुछ बिखर गया था और टीम में जितने भी सदस्य थे कोई भी ऐसा नहीं था जिसके साथ कोई ट्रेजेडी ना हुई हो। ट्रेजेडी होती है दुखद घटना। दिमाग खेल से ज़्यादा भारत पाकिस्तान के अलग होने पर लगा था और ये जो ट्रेजेडी उन लोगों के साथ हो रही थी उसमें पूरा ध्यान था उन लोगों का। हम लंदन पहुँचे, वहाँ भी विश्व युद्ध के बाद के हालात थे। जो भी विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद जो हालात थे उससे शहर संभल नहीं पाया था। बिल्डिंग में गोलियों के निशान दिखाई देते थे। ओलंपिक ड्रॉ निकला। भारत और पाकिस्तान अलग अलग हाफ में थे। सबको यही लग रहा था कि इन्हीं दोनों मुल्कों का फाइनल होगा। सेमीफाइनल में एक दिन हमें हॉलैंड और पाकिस्तान को इंग्लैंड के साथ खेलना था, यानी पहले भारत और हॉलैंड का मैच था और पाकिस्तान इंग्लैंड का मैच था। तो यहाँ पर दो सेमीफाइनल थे। वेम्बली स्टेडियम था जहाँ आमतौर पर फुटबॉल होता है। बारिश के बीच हमें बड़ी मुश्किलों से हॉलैंड को दो एक से हरा पाए, यानी भारत ने हॉलैंड को दो एक से हराया। इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हरा दिया। अब इंग्लैंड से फाइनल था, यानी दोनों टीमों में से इंग्लैंड और भारत जो थे वो फाइनल टीम में थे। क्वीन मौजूद थी। हमने इंग्लैंड को चार शून्य से हराया। हमारी टीम में कोई ऐसा नहीं था जिसकी आंखों में आंसू ना हो। ये जीत के आंसू थे, खुशी के आंसू थे। उसी मुल्क में आकर हम जीते थे जिन्होंने हम पर इतने साल राज किया। उन्हीं के घर में आके हमने उनको हराया था। पहली बार विश्व स्तर पर कहीं जनगण मन बजा था।
हमें गर्व है कि यह इंग्लैंड में हुआ, इससे बड़ा लम्हा नहीं हो सकता। सारे दुख दर्द भूल गए थे हम। आज़ाद भारत ने पहली बार दुनिया को दिखा दिया था कि वह क्या कर सकता है। मुझे अफसोस है कि उसके बाद हॉकी का स्तर गिर गया, यानी बाद में हॉकी को उतना महत्व नहीं दिया गया। गिरावट सिर्फ हॉकी में नहीं, कई खेलों में थी। कुल मिलाकर टीम गेम की हालत ख़राब हो गई थी। व्यक्तिगत खेलों में ज़रूर सफलताएँ मिली थी। विश्वनाथन आनंद हैं, सानिया मिर्ज़ा हैं, लेकिन उन्हें ऊपर लाने में कोई सिस्टम काम नहीं आया। यह उनकी अपनी खुद की मेहनत थी और परिवार का सपोर्ट था जिससे कि वो लोग ऊपर आ पाए। मैं यही कहना चाहता हूँ कि सिस्टम गड़बड़ है, इसे ठीक करना पड़ेगा। बेसिक सुविधाएँ देनी ही पड़ेंगी, जैसे आपको हॉकी खेलने के लिए सिंथेटिक टर्फ ज़रूर चाहिए। सिंथेटिक टर्फ होता है जो हरे रंग की घास होती है, आर्टिफिशियल घास, उसका इस्तेमाल किया जाता है, तो तभी ये लोग हॉकी खेल सकते हैं। लेकिन हमारे मुल्क में कितने हैं जिन्हें ये मौका नहीं मिल पाता है। अंग्रेज़ों के समय एक बहुत अच्छी बात थी, हर स्कूल में खेल बहुत ज़रूरी था। तब खेलना उतना ही ज़रूरी था जितना पढ़ना, यानी उस समय जितना खेल पर ध्यान दिया जाता था और पढ़ाई पर ध्यान बराबर से दिया जाता था। लेकिन यह बदल गया, खेल खास जगह नहीं पा सका। कुछ बदलाव हैं, लेकिन इतना काफ़ी नहीं है। हर स्कूल में मैदान बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो बच्चे होते हैं उनको खेल कूद में भाग लेने के लिए वहाँ मैदान होगा तभी तो वो खेल में आगे बढ़ पाएँगे। आबादी के साथ खेल की जगह ख़त्म होती जा रही है। हमारे समय में कोचिंग ज़रूर आज जैसी नहीं थी। कोचिंग होती है जो शिक्षण दिया जाता है, प्रशिक्षण दिया, ट्रेनिंग दी जाती है, उसे हम कोचिंग कहते हैं। सीनियर खिलाड़ी की एक तरह से कोच होते हैं। जो सीनियर प्लेयर्स होते थे वही कोच का काम करते थे, वही बाकियों को सिखाते थे। लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा कोचिंग और तकनीक के इस्तेमाल का वाकई हमें क्या फ़ायदा हुआ है? मेरा मतलब ये है कि खिलाड़ियों में जज्बा ज़रूरी है। अगर अंदर से अंतर्मन हमारा देश के लिए कुछ करने को इच्छा जागृत होती है, तभी वो उस जज्बे से खिलाड़ी जो है वो मज़बूत बन पाता है और देश के लिए कुछ कर पाता है। शूटिंग में भारत ने तरक्की की है। शूटिंग होता है, शूटिंग एक तरीका का गेम होता है जिसको निशानेबाजी कहते हैं हिंदी में। क्रिकेट में कुछ सफलताएँ भी मिली हैं, लेकिन साठ साल में हम हॉकी सहित उन खेलों में पिछड़े हैं जिनमें सबसे आगे थे, जिन जिनमें आगे आए वहाँ सबसे आगे नहीं हैं। यानी हमने हॉकी का मैच खेल के देश को ये दिखाया था कि हमारा भारत देश भी कुछ कर सकता है, लेकिन अब हॉकी में उतनी महत्वता नहीं दी जाती है। तो उनका ये कहना है कि हॉकी जो है इस समय उतना आगे नहीं है, क्योंकि सबसे आगे पहले वही था। तो केशव दत्त जी के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया कि वो देश के बेहतरीन हॉकी खिलाड़ियों में से एक थे और इस समय वो कलकत्ता में हैं और 1948 और उन्नीस सौ बावन में स्वर्ण विजेता ओलंपिक टीम का वो हिस्सा रहे हैं।
तो अब चलिए शब्द अर्थ कर लेते हैं। असर होता है प्रभाव, हालात, स्थिति। ट्रेजेडी होती है दुखांत घटना, कोई बुरी घटना। लम्हा, क्षण या पल। सिस्टम होता है व्यवस्था। कोचिंग, प्रशिक्षण देना या किसी चीज़ का शिक्षण देना, जिसे हम ट्रेनिंग कहते हैं। जज्बा होता है भाव या जोश, एक कुछ कर दिखाने का जज्बा। शूटिंग होती है निशानेबाजी। पार्ट से प्रश्न एक, लेखक बैडमिंटन चैंपियन था, उसे हॉकी खेलने की प्रेरणा किससे और कैसे मिली? तो लेखक जो हैं वो बैडमिंटन के चैंपियन थे, परंतु एक दिन उन्होंने स्कूल ग्राउंड में ध्यानचंद जी को हॉकी खेलते देखा और उनसे वो प्रेरित होकर हॉकी खेलने लगे। प्रश्न दो, इंग्लैंड से मैच जीतने के बाद सबकी आँखों में आँसू क्यों थे? उत्तर, उस समय भारत को आज़ाद हुए कुछ ही दिन हुए थे। इंग्लैंड पर जीत सिर्फ खेल में ही जीत नहीं हुई थी, बल्कि जो हम गुलाम थे उस गुलाम को भुलाकर जो हमारे ऊपर शासन कर रहे थे उनको हरा दिया था हमने, जिन्होंने हम पर कई वर्षों तक शासन किया, उसी के घर में जाकर हमने उन्हें हराया तो मानसिक तौर पर हमें गर्व महसूस हो रहा था। इस कारण हम सबकी आँखों में आँसू थे। प्रश्न तीन, खिलाड़ियों में जज्बा ज़रूरी है, लेखक किस जज्बे की बात कर रहे हैं और ये जज्बा क्यों ज़रूरी है? तो उत्तर है, खिलाड़ियों में खेलने की भावना जो है वो प्रबल होनी चाहिए, मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि बिना प्रबल इच्छा के हम कोई खेल नहीं खेल पाएँगे और खेल का स्तर गिर जाएगा। याद करना, साठ साल की बात याद करने से पहले मैं कुछ साल पीछे जाना चाहता हूँ, लाहौर को याद करना चाहता हूँ। ऊपर के वाक्यों को पढ़ो और बताओ कि लेखक साठ साल की बात करने के लिए क्या करना चाहता है। तो उत्तर है, लेखक साठ साल की बात करने के लिए कुछ साल पीछे जाना चाहता है। प्रश्न दो, तुम्हें अगर अपने तीन साल के हिंदी सीखने की बात को कहने को कहा जाए तो उसके लिए क्या-क्या करोगे? तो उत्तर है, हमें भी तीन साल पहले की हिंदी को याद करना पड़ेगा। हिंदी सीखने के लिए सबसे पहले हमें हिंदी भाषा के वर्णों को लिखना सिखाया गया था, फिर हमने याद कर लिया था उसको। इसके बाद हमने हिंदी की मात्राएँ सीखी थी। इसे सीखने के बाद हमने हिंदी पढ़ना और लिखना और बोलना आ गया था। क्या पिछली किसी बात को याद करने के लिए बार बार रटना ज़रूरी होता है या सोच समझ कर के साथ हम उस पर चर्चा, विचार और उसकी आवश्यकता अनुसार व्यवहार करना ज़रूरी होता है? तुम्हें जो भी उचित लगे उसके कारण सहित बताओ। उत्तर है, पिछली किसी बात को रटा तो नहीं जाता, परंतु यदि उसके संदर्भ में कोई नई बात कहनी होती है तो उसे याद करना ज़रूर होता है, क्योंकि उसकी याद किए बिना हम उसे पूरी नहीं, पूरी तरह से नहीं बता पाते हैं। किसी विषय पर सोच विचार करने से उस विषय को हम हमेशा ही याद कर सकते हैं। इसके बाद हमें उसे भूलना नहीं होता, हमें याद ही रहती है वो, हम उस बात को नहीं भूलते हैं।
तो ये आपका पार्ट खत्म हो गया, इसके प्रश्नोत्तर हो गया। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिए और पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइए। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।